राजस्थान में वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है। दोपहर तक चुनाव के नतीजे लगभग साफ हो जाएंगे कि राज्य में किस पार्टी को जनता ने चुना है। राज्य में बीते 25 नवंबर को विधानसभा के चुनाव संपन्न हुए हैं। राज्य की कुल 199 सीटों पर हुए वोटों की गिनती का फैसला आ जाएगा। सभी प्रत्याशियों के भाग्य का आज फैसला होने वाला है। राज्य में सत्तारूढ़ कांग्रेस का BJP के साथ सीधा मुकाबला दिखाई दे रहा है। नतीजों से पहले गुरुवार को जहां राज्य के सीएम Ashok Gehlot ने राज्यपाल कलराज मिश्र से मुलाकात की, वहीं शुक्रवार को वसुंधरा राजे सिंधिया ने भी राज्यपाल से मुलाकात की है। काउंटिंग को लेकर राजस्थान के मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने कहा कि सभी जिला अधिकारियों ने अपने अपने जिलों में 144 धारा लगाई है और आदर्श आचार संहिता 5 दिसंबर तक लागू रहेगी, इसलिए विजय जुलूस निकाले जाने पर पुलिस कार्रवाई कर सकती है। राजस्थान के मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने इसके साथ ये भी कहा कि राजस्थान के 199 विधानसभा सीटों के लिए मतगणना शुरू हो चुकी है, इसकी तैयारी भी पूरी कर ली गई है। 74.62% वोटिंग हुई थी और 4,36,704 वोट पोस्टल बैलेट के जरिए प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा सर्विस वोटर्स के मत हमें अभी भी प्राप्त हो रहे हैं। मतगणना के पहले राज्य में सुरक्षा व्यवस्था चुस्त है। राजस्थान विधानसभा चुनाव की मतगणना के लिए सुरक्षा व्यवस्था पर जयपुर के पुलिस आयुक्त वीजू जॉर्ज जोसेफ ने कहा कि राजस्थान कॉलेज और कॉमर्स कॉलेज में 19 विधानसभा क्षेत्रों की मतगणना होगी। हमने कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की है, किसी को भी बिना उचित जांच के प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। ट्रैफिक को भी हमने डाइवर्ट किया गया है। परिणाम आने के बाद किसी को भी जुलूस निकालने की अनुमति नहीं है। राज्यपाल से मुलाकात की जानकारी वसुंधरा राजे ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर पोस्ट की, जिसमें उन्होंने जानकारी दी कि जयपुर स्थित राजभवन पहुंचकर राज्यपाल कलराज मिश्र से शिष्टाचार मुलाकात की है। सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है कि वसुंधरा राजे को आलाकमान की ओर से जरूर निर्देश दिए गए हैं। इसमें निर्दलीय और दूसरी छोटी पार्टियों के विधायकों से संपर्क का भी सिलसिला है। ऐसे में वसुंधरा राजे तेजी से एक्टिव हो गई हैं और अब आलाकमान के निर्देशों के अनुसार काम कर रही हैं। इससे पहले गुरुवार को मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने प्रदेश के राज्यपाल कलराज मिश्र से मुलाकात की। इसकी जानकारी सीएम Ashok Gehlot ने एक्स पर ट्वीट करके जानकारी दी है। सीएम Ashok Gehlot ने एक्स पर लिखा कि राज्यपाल कलराज से मुलाकात करने के दौरान प्रदेश के महत्वपूर्ण विषयों पर सार्थक चर्चा की। वहीं केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने शनिवार को विश्वास जताया कि राजस्थान विधानसभा चुनावों के लिए रविवार को होने वाली मतगणना में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिलेगी। इसके साथ अनुराग ठाकुर ने यह भी कहा कि जनता का इंतजार खत्म होगा, अराजकता भ्रष्टाचार से छूट मिलेगी और राजस्थान को कांग्रेस की इस लूट वाली सरकार से अब मुक्ति मिल जाएगी। साथ ही उन्होंने भाजपा के पक्ष में मतदान करने वाले मतदाताओं का भी धन्यवाद किया। आपको बता दें कि राज्य की करणपुर सीट पर कांग्रेस उम्मीदवार के निधन के कारण चुनाव स्थगित कर दिया गया है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बाकी चुनाव से जुड़े सभी नतीजों को जानने के लिए आप देखते रहिए Bharat Express. नमस्कार।